ही गाइस वेलकम बैक टू माई चानल दिपिका स्टैल और मैं हूँ दिपिका कैसे आप सभी लोग आई होप सब ठीक होंगे सो फाइनली आज मैं अपना यारिंग का कलेक्शन का थर्ड पार्ट आप लोग के शेयर करने वाली हूँ तो यहां देखी यह एक बॉक्स रखा हुआ है उसमें कुछ यारिंग्स रखे हुए हैं जो कि मैंने बनाए हुए हैं तो यह मेरा लास्ट पार्ट है यारिंग कलेक्शन का तो आप जरूर देखीगा पूरा अगर वीडियो लंबी हो जाती है तो प्लीस मुझे मुझे माफ क करते हैं और यहां पर मैं आपको यहरिंग्स वन वैवन बताऊंगी कि मैंने किस तरीके से इनको बनाया है और बाकी दो पार्ट जो मेरा कलेक्शन है दो पार्ट का फर्स्ट पार्ट और सेकेंड पार्ट पू मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी तो आप प्लीज वहां जाके चेक करियेगा, फर्सट पार्ट में क्यूलिंग पेपर से बनाई हुए यारिंस है, और सेकंड पार्ट में मेरे सिल्क थरड बनाइ हुए यारिंस है, तो पलीज आप जरूर देखेगा, तो यहाँ पे मैं आपको yearings one by one बताऊंगी और किस तरीके से मैंने इनको बनाया है वो भी बताऊंगी और अभी lockdown का time चल रहा है तो मैं आपको कुछी yearings बना के बता पाऊंगी अभी मेरे पास भी available नहीं है ज्यादा सामान तो कुछ कुछी yearings मैं आपको जरूर बना के बताऊंगी आपके शाद जरूर शेयर करूंगी और यहाँ पे मैं yearings आपको बता रही हूं तो वो मेरा collection है और साथ ही साथ मैं आपको एक design भी दिखा रही हूं कि आपको इस तरीके से बना सकते हैं तो चलिए अब ज्यादा बातें नहीं करते हैं हम start करते हैं वीडियो तो मैं बताने बाली हूं आपको यह yearings के बारे में तो यहाँ पे मैंने कोई ना silk thread का बनाया हुआ है yearings ना ही कोई killing paper से बनाया हुआ है यह कुछ कुछ जो yearings का सामान होता है उसको जोड के मैंने assemble करके yearings बनाया है थोड़े से ideas यूज करके खुद के किस तरह से हम yearings बना सकते हैं तो यहाँ पे first देखिए यह जो मैंने yearings बनाया हुआ है यह देखिए आप यह घूमरू है उनको मैंने one by one ऐसे दो दो करके ऐसे इस तरीके से इसमें जोडा हुआ है और यह एक yearings तयार किये हैं यह देखिए ideas बस आप लगाते जाएए कि आप किस तरीके से yearings बना सकते हैं तो यह देखिए दूसरा yearings देखिए आप जो yearings में सामान यूज होता है yearings बनाने के लिए उसी सामान को यूज करके ही मैंने एक और yearings ready किया है यह देखिए यहाँ पर भी मैंने गूंडू लगाए हुए है यह मोती लगा है यह सारा कुछ yearings बनाने में यूज होता है यह देखिए और यह वाले जो yearings है बहुत ज़्यादा light weight है आप समझ लीजे एक पेपर से भी अगर आप एक पेपर लेते हैं तो उससे भी जादा यह light weight है तो यह देखिए यह कुछ इस तरीके की yearings है मेरे पास एक lace थी कुछ इस तरीकी की lace है उससे मैंने यह earrings बनाए है यह देखिए yellow color और ग्रीन कलर की lace से यह देखिए बहुत ज्यादा light weight है easily आप इसको wear कर सकते हैं बहुत ही सुन्दर लग रहा है और second मैंने इसी lace से यह earrings बनाया हुआ है यह देखिए आपको अपने ideas जोड़ जोड़के की आप किस तरीके से और अच्छ अच्छे earrings बना सकते हैं यारिंग के सामान को use करके भी आप यारिंग बना सकते हैं यह देखिए को next बताने वाली हूँ यह देखिए यह मैंने पीछे newspaper या paper आप कुछ भी ऐसे लगा सकते हैं उसको लगा के मैंने यह कुछ इस तरीके से ball chain का use करके और बीच मैं यह multi color की chain use करके मैंने यह यारिंग बनाय हुए है यह देखिए और next जो है यह भी इसमें मैंने पीछे paper यूज किया है paper के ऊपर मैंने chain को multi color की chain को layer by layer लगाया हुआ है और फिर यह यह यारिंग बनाया हुआ है यह देखिए किता सुन्दर लग रहा है next आप यह देखिए यह फॉर्म का फ्लॉबर है जो मैं ऐसे ही डेकोरेशन के लिए लाई थी तो उसका मैंने यूज येरिंग बनाने में कर लिया है यह देखिए मैंने यह देखिए यह कुंग्डू लगा के मोती वगरा लगा के इसका मैंने एक यह रिंग रडी किया है अब आप यहां यह देख सकते हैं यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है इसमें भी मैंने पेपर यूज किया है पेपर के ऊपर मैंने बॉल चीन यूज की है ब्लू कलर और कोल्डन कलर सरकल वाइस आप लगाते जाएए और यह रिंग बना के तयार कर सकते हैं आपको जितना बड़ा रखना है आप साइज उसे साबसे रख सकते हैं अब ही नेक्स्ट यह देखिए यह देखिए यह सारा जो कुछ मैंने इसमें लगाया हुआ है यह पूरा आप एक यहरिंग बनाने में यूज करते हैं मैंने आपको शायद सिल्क थ्रेड और क्यूलिंग पेपर का बताया था यहरिंग उसमें मैंने यह लगाय हुए हैं आप देख सकते हैं अगर आपने नोटेस किया हो तो अभी नेक्स देखिए एक यह है यहरिंग यह सारा सामान आपको इजिली ओनलाइन शॉप पे मिल जाएगा या आप लोकल मार्केट में आपके पास जो भी मार्केट है तो वहाँ से जाके आप पर्चेस कर सकते हैं यह देखिए यह मेरे पास एक मोती रखा हुआ था यह दो तो उससे मैंने यहरिंग बनाए हुए यह पूरा सामन यहरिंग बनाने का है तो उससे असेंबल करके मैंने यह यहरिंग तयार किये हैं यह देखिए यह हूप यहरिंग है मेरे पास यह हूप एक रखा हुआ था तो उसमें मैंने यह मोती डालके इसको रेडी किया है यह देखिए यह पर्ल डिजाइन का बनाया हुआ है यह मैंने इसको असेंबल करके यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है यह दिजाइन है और मैंने इसी तरह से इसी मोती का यूश करके एक यह वाला डिजाइन रेडी किया है यह देखिए इसमें मैंने नीचे गुरू लगाया हुआ है कुछ इस तरीके का डिजाइन यह देखिए थोड़े से आइडियास आपको लगाने पढ़ेंगे कि आप किस तरीके से यहर्रिंग बना सकते हैं यह देखिए यह देखिए इसमें मैंने पिंक कलर का मोती और वाइलर के मोती यूश किया है यह देखिए एक मेरे पास यह इसमें सिल्क थ्रेड का रखा हुआ है जो मैंने बनाया था इसको आप डबल साइड़ वियर कर सकते हैं और आप यहां देख सकते हैं यह मेरे पास कुछ यह मोती रखे हुए थे उसको असेम्बल करके मैंने यह कुछ इस तरीके का डिजाइन प्रप के और डिके आपको जITना लंबार राकनाः उतना रख सकते हैं एक का भी बना सकते हैं दो आप इस प्रपत्र। यह अभी आप यह देखिए यह वाला यहरेंंग यह देखिए उतना किया लगा रहा हैं यह ब्लू कलार का मोती यह इस यह इसमें थोड़ा सा मैंने अपना आईडिया यूज करके ये कुछ इस तरीके से लगाया हुआ है मैं एक आपको दिखाती हूं ये देखिए ये वाले मोती आप इसमें देख सकते हैं ये बीच में जो लगे हुए है वही मोती है उनको ऐसे मैंने जोड़ जोड़के ऐसा कुछ यारिंग रड़ी किया है ये देखिए बहुत ही सुन्दर लग रहा है पहनने पर भी बहुत सुन्दर लगता है और यहां पर मैंने एक पॉम-पॉम यारिंग रड़ी किया है ये देखिए ये पॉम-पॉम है और ये मोती रखे हुए थे उसको असेंबल करके मैंने ये एक किया है सेकेंड देखिए यह पिंग कलर का है यह देखिए पिंग कलर का पॉम पॉम है और मेरे पास यह पिंग कलर के मोटी रखी हुए थे उनको अटेच किया है और यह परल लंबे वाले रखी हुए थे उनको अटेच करके गोल्डन कलर के मैंने हुक से इसको बनाया हुआ ह यह देखे अभी आप यह देख सकते हैं सिलग थ्रेड नहीं है यो नहीं है यह देखिये यह गयारिंग फूर्ट से बनाया हुआ है। सिल्क थ्रेड से बनता है बट मेरे पास सिल्क थ्रेड अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने उनके थ्रेड से बनाया हुआ है यह देखिए यह ब्लैक थ्रेड है बहुत ही सुन्दर लग रहा है यह देखिए तो आपने यहां पे सारी एरिंग्स देखे मैंने आपको बताएए मैंने असेंबल करके बनाई हुए हैं कोई इसमें मैंने सिल्क तरइड या क्यूलिंग पेपर यूज नहीं किया है आपने देखा कि मैंने आपको किस तरीके से एक डिजाइन बताई हुए है आपको अपने आईडियाज खुद लगाने होंगे कि आप किस तरीके से बना सकते हैं और मैंने एक आईडिया आपको दिया भी है यहां पे यह यरिंग्स बताके कि आप किस तरीके से यरिंग्स बना सकते हैं और मैं आपको बताऊंगी आने वाली वीडियो उसमें यरिंग्स बनाना जितना भी मेरे पास सामान अवेलेबल है मैं उससे आपको यहरिंग्स बना के बताऊंगी क्योंकि अभी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है तो सामान मिलना भुर्वर मुस्किल है तो जो सामान है तो मैं उससे आपको बताऊंगी तो चलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिए और येरिंग्स के कलेक्शन का तीनों पार्ट आप देखिएगा तो आपको लगेगा कि हाँ डिजाइन मैंने कुछ बनाई हुई है तो आप प्लीस एक लाइक जरूर कीजिएगा शेयर कीजिए वीडियो अपनी दोस्तों में अपनी फैमलीज में और कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा कि आपको येरिंग्स कैसे लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर बेल आइकन का बटन आप प्रेस करेंगी तो आने वाली वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहेगी तो मिलती हूँ नेक्स वीडियो म बताग अिलिए बाइ बाइ